नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो तमाम सारी बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है, जो आपको जानना चाहिए और वो खबरें जो आपसे छुपाई जाती हैं। आज दिल्ली में bsp सुप्रीमो mayawati जी के माता, अ, माता जी का अंतिम, अ, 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 कार्यक्रम हुआ, अ, उनका अंतिम संस्कार हुआ। तेरह नवंबर को, तेरह नवंबर को उनका निधन हो गया था। चौदह नवंबर को, अ, उनका अंतिम संस्कार हुआ बौद्ध रीति रिवाज से। इस मौके पर प्रियंका गांधी भी पहुंची और देश के तमाम लोगों ने, और शोक की लहर है बहुजन समाज में, और, अ, mayawati जी खुद, अ, अ, जो है वो बाहर तक चल के आई थी। बहुत लगाव था उनका माँ से। कहा जा रहा है कि उनके आंदोलन के जीवन में उनकी माँ ने खुलकर उनका साथ दिया था। तो बहुजन समाज के लिए आज का दिन बहुत बुरा था, कल भी बुरा था, उनकी माँ का परिनिर्वाण हुआ, आज उनका अंतिम संस्कार हुआ। दूसरी सबसे जो बड़ी खबर है, सोचिए त्रिपुरा में हिंदू मुस्लिम को लेकर लगातार बात कही जा रही थी कि वहां राइट्स हुए हैं, जिसके बाद लगभग 100 लोगों पर uapa दर्ज किया गया। दो पत्रकार दिल्ली से गई थी इसी की पड़ताल करने के लिए कि क्या सही है क्या गलत है। आ, नाम है उनका समृद्धि और सवर्णा। दोनों को डिटेन किया गया था, उसके बाद उनको छोड़ दिया गया था। फिर दोनों सिलचर एयरपोर्ट आ, आ रही थी। सिलचर एयरपोर्ट पर आ, सोचिए कि फिर से उनको करीमगंज पुलिस ने गिरफ्तार किया, कहा कि त्रिपुरा पुलिस फिर आ रही है। करीमगंज में भी, असम में भी बीजेपी की सरकार है, त्रिपुरा में भी बीजेपी की सरकार है। तो आप सोचिए कि जब सवर्ण पत्रकारों के साथ ये सब हो रहा है तो एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी के पत्रकारों के साथ क्या होगा। तो एकदम अनडेमोक्रेटिक तरीके से चीजें हो रही है और ये सब किसी पर भी एफआईआर दर्ज करना, केस दर्ज कर देना, पत्रकारिता का किस तरह का, और इसकी वजह है मीडिया। इस देश में इक्का दुक्का लोग हैं जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, पत्रकारिता कर रहे हैं, इसलिए उनके साथ आपको खड़ा होना पड़ेगा। टीवी अखबार जिस दिन इस देश में सरकार के खिलाफ बात करने लगेगा, ये केस दर्ज नहीं होंगे। जो सवर्ण पत्रकारों को समझना पड़ेगा, इसके लिए सिर्फ और सिर्फ इस देश में जितनी गड़बड़ी है, सरकारें अगर अच्छा काम नहीं कर रही है, व्यवस्था ठीक नहीं, तो सबके लिए दोषी मीडिया है, क्योंकि वो अपना काम ठीक नहीं कर रहा है। जनता आपको टीवी पर देखती है, आपके ऊपर भरोसा करती है, डीटीएच रिचार्ज करती है, इंटरनेट लेती है, आपसे वो सच की उम्मीद करती है, लेकिन आप उनको धोखा दे रहे हैं। तो इस देश के सारे खराबियों के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो इस देश की मीडिया है। अगर मीडिया सही है तो वो देश सही होगा। और सोचिए, अल्ताफ को लेकर, अ, पांच पुलिस वाले सस्पेंड किए गए थे, उस पर एफआईआर अज्ञात लोगों को, सोचिए पुलिस स्टेशन में कौन अज्ञात होगा? क्या पुलिस, अ, स्टेशन में जो लोग थे वो क्या अज्ञात हैं? सोचिए एक, एक, अ, ब्राह्मण समाज के युवा की हत्या हुई थी पुलिस की गोली से, उनको मुआवजा मिला। एक गुप्ता जी की हत्या हुई, उनको मुआवजा मिला, जांच हुई, आरोपी पुलिस वाले जेल में हैं। लेकिन अल्ताफ के हत्यारों में अज्ञात पुलिस वालों के खिलाफ केस दर्ज हुआ, ये बहुत ही शर्मनाक है।
और योगी जी का मैं आज भाषण सुन रहा था, उन्होंने कहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य का शासन जो था वो सवर्ण स्वर्ण काल था, बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो कह रहे हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर को हराया, तो इतिहास वो लोग पढ़ते नहीं है। आप एक चीज देखिएगा, आरएसएस कभी भी, आरएसएस कभी भी अपने गीता, वेद, पुराण की बात नहीं करती है, वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के कट्टरपन के नाम पर राजनीति कर रही है। तो अ, अ, लगातार सोचिए कि त्रिपुरा की जो महिला पत्रकार थी उनको, उन दोनों पर 120 बी आपराधिक षड्यंत्र रचने और एक सौ तिरपन ये दो समुदाय के बीच में दुश्मनी कराने के तहत मुकदमा लिखा गया है। तो ये बहुत ही दर्दनाक है और पत्रकारों के साथ आपको खड़ा होना पड़ेगा। ये दोनों वो महिला पत्रकार है, गोदी मीडिया से परे कुछ सच्ची रिपोर्टिंग करने के लिए वह पत्रकार दिल्ली से त्रिपुरा पहुंची और अब उनके साथ इस तरह का व्यवहार हो रहा है। दीपक शर्मा ट्वीट किया है। उदित राज को कांग्रेस ने एक बड़ी जिम्मेदारी दी है, उन्हें असंगठित कामगार कांग्रेस राष्ट्रीय का अध्यक्ष बनाया गया है। और ये बड़ी खबर थी जो मैं आपको बता रहा था। और अखिलेश की आज एक कुशीनगर में बड़ी रैली हुई है, बहुत बड़ी रैली हुई है जो आप देख सकते हैं, तस्वीरें social media पर वायरल है। वहीं बामन मेश्राम जो है आज इटावा में रैली कर रहे हैं सुबह से, लेकिन पाँच बजे के आसपास वो रैली में पहुंचे हैं, तो जो भी भाषण आएगा वो मैं दिखाऊंगा। और, और, अ, social media ही bahujan media है, social media ही, अ, अ, सच्चा मीडिया। अल्ताफ के मामले में पुलिस ने अज्ञात पर हत्या तीन सौ दो का मुकदमा दर्ज किया, इस एफ I R अपहरण में धाराएं भी जोड़नी चाहिए। और S C S T O B C के खिलाफ कितना जहर है, सोचिए ये टीवी है, ये कि एक महिला एंकर है, हम दिखा नहीं सकते दूसरे चैनल का स्क्रीनशॉट देखिए, ये लगातार गलत बोल रही हैं, झूठ बोल रही हैं, इनको जानकारी नहीं है, बियॉन्ड टीवी की सवर्ण महिला पत्रकार हैं, लेकिन इनका कोई फैक्ट चेक नहीं करेगा। और शैलेंद्र यादव लिखते हैं, सरकार की आलोचना करने पर जेल और मुकदमा होता है, देश की आज़ादी, राष्ट्रीय आंदोलन और लाखों शहीदों का अपमान करने पर आ, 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 इनाम मिलता है। सोचिए बांदा की ये बेटी न स्कूटी पर थी न रात में अकेली निकली थी, वो उनका अपहरण हो गया था, उनकी उनका शव मिला है। और अल्ताफ के बारे में सोमिया लखाई ने ट्वीट किया कि उनका, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हुआ है उनके मरने के नब्बे मिनट बाद। और मध्य प्रदेश में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती के दौरान एससी एसटी ओबीसी वर्ग के ज्यादा अंक लाने वाली महिलाओं के रिजल्ट रोक दिए, रोक लिए गए हैं। और कहीं अमित शाह के कार्यक्रम में भीड़ जुटाने के लिए सरकारी फंड से चालीस लाख की लूट, तो कहीं मोदी जी के चार घंटे कार्यक्रम में तेईस करोड़ रुपए खर्च होंगे। और ये तमाम खबरें हैं जो मैं आपको बता रहा था। किसी संस्था का सम्मान नहीं करना, नियम कानून की धज्जियां उड़ानी और पद गरिमा गिरानी है। जब लोग स्वेच्छा से बीजेपी सरकार की सभाओं में नहीं आते तो आकस्मिक निधि से, तो सरकारी फंड से रैलियां हो रही है। और ये एक तस्वीर लोग शेयर कर रहे हैं, स्क्रीनशॉट बीजेपी के एक रैली में जहां योगी जी बोल रहे थे, वहां आधी कुर्सियां खाली थी और लोग भाषण बीच में छोड़ के वापस आ रहे हैं, तो ये भी खबर से शेयर कर रहे हैं।
तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं और आ, social media ही bahujan media है, social media ही सच्चा मीडिया, और ये तस्वीरें बहुत शेयर हो रही है मीडिया की। सोचिए, हिंदू और हिंदुत्व पर सारे सवर्ण लोग बैठ के एक साथ बहस कर रहे हैं, उसमें कोई S C S T O B C नहीं है। और सबसे बड़ी खबर है, P Wilson M P M N का इंटरव्यू करने की कोशिश करूंगा। डीएमके के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उन्होंने हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में S C S T O B C minority के रिजर्वेशन के लिए किरण रिजिजू जी को चिट्ठी लिखी थी। और उसका तो ये बड़ी खबर है। इस पर मधु बिहार के मधुबनी के बेनीपट्टी में एक journalist की हत्या लाश मिली है, ये भी बड़ी खबर है। और तमाम जो वो खबरें जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो पालकी शर्मा नाम की इस महिला एंकर ने बहुत ज़्यादा गलत बयानी की है, बहुत झूठ बोला है, तो ये भी social media पर है। और चंद्रशेखर रावण के परिवार से, चंद्रशेखर रावण अल्ताफ के परिवार से मिले थे, ये भी आज की बड़ी खबर है जो कल उनकी मुलाकात हुई थी। और मेरी लगातार कोशिश होती है कि वो तमाम ये खबरें जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है वो मैं आप तक पहुंचाऊं, क्योंकि इससे आप, और ये देखिए कुछ और खबरें, मेरे पास जर्मनी से वीडियो आया है जहां बाबा साहब की तस्वीरें लगाई गई है। खैर फिलहाल ये वियतनाम का एक छोटा सा देश है, वहां भी बाबा साहब की तस्वीर लगी है। जर्मनी का पूरा विस्तार से बताऊंगा। और यूपी के पीलीभीत में नाबालिग लड़की का शव गन्ने के खेत में मिला है। और कासगंज मामले में छह छह लोगों के नाम अल्ताफ के पिता ने लोग कर दिए थे, लेकिन सिर्फ केस अज्ञात लोग के खिलाफ हुआ है। और संजय सिंह ने भी उस फैमिली से मुलाकात की और दूसरी जाति में शादी की तो बेटी की हत्या, जला दिया सब। कायस्थ युवती और अनुसूचित जाति का युवक बिरादरी। तो जातीय हिंसा लगातार। और social media पर तुम हिंदी हिंदुत्व तुम ही हिंदुइज्म, ये तमाम चैनल जो हिंदू हिंदुत्व पर बहस कर रहे हैं उसमें सिर्फ सवर्ण पैनलिस्ट है। ये आज की बड़ी खबर थी। और <clears throat> नेशनल दस्तक की पूरी टीम जो है वो bsp सुप्रीमो mayawati जी की माता जी को आदरांजलि देता है। हर खबर पर आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।